19 अक्टूबर राशि मेष ओवरव्यू।
विद्यार्थी आज अपनी पढ़ाई को एक तरफ रखकर अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करना चाहेंगे। आज आप अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाएं, लेकिन इसके बाद फिर से पढ़ाई में लग जाएं।
19 अक्टूबर राशि मेष रोमांस।
शारीरिक संबंध आपस में खुशियां व जोश भर देंगे। आपको अपने दिल एवं आत्मिक सुख के लिए कुछ ऐसे ही अविस्मरणीय क्षणों की प्रतीक्षा थी। यदि आपका किसी से संबंध है तो बैठकर शांतिपूर्वक अपने साथी को बताएं और यदि हल्की फुल्की दोस्ती ही कायम है तो अपनी इच्छा अनुसार कदम उठाएं।
19 अक्टूबर राशि मेष करियर।
आज उनके लिए सुनहरा दिन है जो रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं। यदि इस प्रकार का भविष्य बनाना आपके मन में है तो आज इस विषय में आगे बढ़ना चाहिए। आप देखेंगे कि व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी ये क्षेत्र आपके लिए फायदे का सौदा होगा।
19 अक्टूबर राशि मेष फाइनेंस।
कुछ अज्ञात कारणों से आप जो चाह रहे थे वो आपको हासिल नहीं होगा। व्यवसाय में लगे आप में से कई लोगों को हैरानी होगी कि सब कुछ करने के बावजूद मनचाही चीज नहीं मिली। आप शायद ये भी सोचें कि आज तो सब कुछ अच्छा दिख रहा है, पर सप्ताहांत में परिणाम से आप निराश हो सकते हैं। अच्छा है कि आज आप दूसरे विकल्प भी देखने शुरू कर लें। हालांकि ऐसा नहीं है कि आपके मौजूदा काम में सब कुछ खत्म ही हो गया, फिर भी पहले से ही संभल कर चलें तो बुरा ही क्या है।
19 अक्टूबर राशि मेष हेल्थ।
आज ज्यादा तनाव और परेशानी के कारण सिर दर्द हो सकता है। आपको आराम करने के लिए नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए ताकि आप सिर दर्द जैसी बीमारी से छुटकारा पा सकें और साथ ही तनाव भी कम हो सके।
19 अक्टूबर राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपके परिजन आपकी खुशी और गर्व का स्रोत होंगे। आज आपके किसी अपने से संबंधित कोई शुभ समाचार आपको बहुत खुशी देगा। अपनों के साथ उनकी खुशी का जश्न मनाएं, पूरी तरह से उनकी खुशियों में शामिल हों। आज उन पर प्यार और खुशियों की बारिश कर दें। इससे आपको भी उतना ही अच्छा लगेगा जितना कि उनको।
19 अक्टूबर राशि वृष रोमांस।
आज अपने साथी के साथ समय बिताएंगे। वह पिछले कुछ समय की बोरियत से छुटकारा पा लेंगे। यही अपने साथी के प्रति प्रेम प्रदर्शित करने व बदले में प्रेम पाने का सही समय है।
19 अक्टूबर राशि वृष करियर।
आज के दिन आप पाएंगे कि पदोन्नति का समय सामने आने से आपका काम और अधिक अच्छा हो चला है। आपको मालूम न हो तब भी आपके अधिकारी आपके काम पर नजर रखे हुए हैं। अपने काम का सही प्रभाव सभी पर डालने का प्रयत्न करें।
19 अक्टूबर राशि वृष फाइनेंस।
आज वह समय है कि आप अपने व्यवसाय को बढ़ाने के लिए कुछ नीति निर्धारित करें और यह सोचें कि कैसे अपनी सेवा या अपना सामान ज्यादा से ज्यादा ग्राहकों को मुहैया करा सकें। इसके लिए अपने सामान या सेवा का विज्ञापन कीजिए। आज सारे विकल्पों पर ध्यान देते हुए लोगों तक अपनी पहुंच बनाइए, फिर लंबे समय तक आपको इसका लाभ मिलता रहेगा।
19 अक्टूबर राशि वृष हेल्थ।
अगर आप कोई बहुमूल्य पत्थर पहनने की सोच रहे हैं तो चिंता की बात नहीं है। आज किसी ज्योतिषी की सलाह ले सकते हैं। ध्यान रहे, जो भी पत्थर पहने सलाह करके ही पहने, क्योंकि इसका गलत प्रभाव भी पड़ जाता है। ऑल the best.
19 अक्टूबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज शायद आप खुद को अपनी इच्छाओं और जिम्मेदारियों के बीच झूलता हुआ पाएंगे। एक तरफ आप सामाजिक समारोह में बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहेंगे और दूसरी तरफ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप अपना काम भी समय पर पूरा करें। ये संतुलन बनाए रखना तो कभी भी आपकी परेशानी थी ही नहीं, तो फिर देर किस बात की है? सबको खुश रखें।
19 अक्टूबर राशि मिथुन रोमांस।
क्या आपको लगता है आपका संबंध बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है? आपके प्रति आपके साथी की भावनाएं व्यक्त करने की तीव्रता आपको हैरान कर सकती है। इस सुझाव पर सोच समझकर फैसला करें, ये आपके लिए लाभकारी है।
19 अक्टूबर राशि मिथुन करियर।
आज आपको व्यावसायिक सफलता मिलेगी जो आपको गर्व और उत्साह से भर देगी। ये उन्नति पाकर आपको ये एहसास होगा कि आपने सही समय पर सही कदम उठाए और जब बात आपके काम की आती है तो आप किसी से भी नहीं घबराते।
19 अक्टूबर राशि मिथुन फाइनेंस।
आज अपने संवाद में सावधानी रखें, क्योंकि इसमें हुई एक चूक से आपकी तिजोरी पर असर पड़ सकता है। अगर आप उपकरणों की खरीद या ऑर्डर दे रहे हैं तो उसकी मात्रा और उसके मूल्य पर ध्यान से नजर डाल लें, नहीं तो क्या पता ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ें। जहां सबका ठीक-ठीक ब्यौरा रखने से आप सुरक्षित रहेंगे।
19 अक्टूबर राशि मिथुन हेल्थ।
किसी भी शारीरिक परेशानी का कारण ढूंढें और अगर जरूरत हो तो डॉक्टरी सलाह भी लें। स्वयं उपचार से आपकी तबीयत में सुधार होगा। आप बीमारी के कारण का पता लगाएं, अन्यथा वो फिर से उभर सकती है।
19 अक्टूबर राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप अपने परिवार के साथ समय गुजारेंगे और खूब मजा करेंगे। कुछ ऐसा करें जिससे सभी को खूब मजा आए और आप एक दूसरे के और भी करीब आ सकें। आप उनके साथ कोई मजेदार खेल भी खेल सकते हैं या फिर कोई फिल्म देखने भी जा सकते हैं। इससे आप तरोताजा तो महसूस करेंगे ही, आपके रिश्तों में मजबूती भी आएगी।
19 अक्टूबर राशि कर्क रोमांस।
अपने संबंध के बारे में गहराई से सोचें, सोच समझकर साथी का चुनाव करें। लंबे समय तक खुशी देने वाले साथी का चुनाव करें। शुरू में आकर्षक लगने वाले व्यक्ति जो आपको उपयुक्त महत्व न दें, उन्हें दूर रखना ही बेहतर होगा।
19 अक्टूबर राशि कर्क करियर।
आप जिस महत्वपूर्ण योजना पर काम कर रहे हैं, उसके मार्ग में कुछ बाधाएं आ सकती हैं। अगर आपको अपनी मेहनत का फल नहीं मिला तो आप कुछ उदासीन हो सकते हैं। ध्यान रखें कि अपनी मेहनत व लगन से ही आप अपने काम को आगे बढ़ा सकेंगे।
19 अक्टूबर राशि कर्क फाइनेंस।
यदि आप कोई नई गाड़ी खरीदना चाह रहे हैं तो आज उसका चुनाव कर लें। आज का चुनाव काफी संतोषजनक लगेगा। ग्रह नक्षत्र आपके पक्ष में है। यदि आज आप गाड़ी नहीं लेना चाह रहे तो कम से कम आज से शोरूम तो जाना शुरू कर ही दीजिए।
19 अक्टूबर राशि कर्क हेल्थ।
आपका मोटापा एक बड़ी परेशानी है, इसलिए खान पान पर ध्यान दें, परंतु अंत में आप पुराने रवैये पर आ जाएंगे। आपको मजबूत बनना होगा। आप ही बदलाव ला सकते हैं, इसलिए पहले दिमाग में सोचें और फिर उसे लागू करें।
19 अक्टूबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप कुछ समय से घर पर चल रहे झगड़ों को सुलझाकर चैन की सांस लेंगे। आज आप घर पर ही रहकर घर वालों के साथ बातें करें और खूब मजा लें। ये छोटी छोटी बातें आपके रिश्ते को और मजबूत बनाएंगी। आप अपने दोस्तों के साथ बिताए सुनहरे पलों को याद कर खुश होंगे।
19 अक्टूबर राशि सिंह रोमांस।
यदि आप अभिभावक हैं तो अपने विवाहित बच्चों के संबंध में अपनी सीमाएं निश्चित कर लें। आपके द्वारा भले के लिए दी गई सलाह का आपके बच्चों पर नकारात्मक असर हो सकता है। बच्चों की शादी के विषय में आदरपूर्ण दूरी बनाए रखें।
19 अक्टूबर राशि सिंह करियर।
आज आप अपने भविष्य को लेकर कुछ उलझन में रहेंगे और किसी सलाहकार की सलाह लेना चाहेंगे। इस व्यक्ति से पूरी तरह खुलकर बात करें। उसे ये बात पूरी तरह से बताएं कि आपकी उलझन क्या है और आप उससे किस तरह की मदद चाहते हैं।
19 अक्टूबर राशि सिंह फाइनेंस।
ये समय आपके लिए दिमाग को बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से प्रयोग करने का है ताकि व्यवसाय के नए अवसर तलाश किए जा सकें। इस समय आर्थिक सफलता के लिए कुछ गंभीर प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। इस बात को दिमाग में रखें कि कठिन परिश्रम ही व्यवसाय के सफलता की कुंजी है। इस समय आप कुछ भाग्यशाली अवसर प्राप्त कर सकते हैं, परंतु कार्य के प्रति आपकी वचनबद्धता ही आपको आपके लक्ष्य की प्राप्ति की ओर ले जाएगी।
19 अक्टूबर राशि सिंह हेल्थ।
आपकी व्यस्तता आपको थका सकती है। आपको स्वास्थ्य का आनंद लेने में परेशानी हो सकती है। आप काम और दूसरी चीजों में अंतर करना सीखें, पर आप आराम का महत्व और प्रियजनों को समय देने का महत्व समझने के बाद ही अच्छी तरह कार्य कर सकेंगे।
19 अक्टूबर राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आपको अपने गुरु की सलाह अपने लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खत्म करने के लिए लेनी चाहिए। आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठीक करने की कोशिश की, लेकिन ये वक्त है अपने ऐसे ही जानकार की सलाह लेने का जो आपके करीब हो और आपकी परवाह करता हो। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उनकी सलाह का उपयोग करने में जरा भी न हिचकें।
19 अक्टूबर राशि कन्या रोमांस।
आज आपको अतिरिक्त समय मिलेगा जिसमें कि आप अपने साथी पर विशेष ध्यान केंद्रित कर सकें। अपनी भावनाओं को व्यक्त करें। आपको अपने साथी से भरपूर सहयोग मिलेगा। आप अनुभव करेंगे कि आपका घर प्रेम एवं स्नेह से परिपूर्ण है।
19 अक्टूबर राशि कन्या करियर।
किसी के साथ साझेदारी करने का विचार आज आपके दिमाग में चलता रहेगा, खासतौर से औरतों के। काफी सोच समझने के बाद आप इस साझेदारी के लिए हाँ कर देंगे। आपका निर्णय सही है और आप इस दिशा में आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन आप इस दिशा में सोच विचार कर लें।
19 अक्टूबर राशि कन्या फाइनेंस।
अभी शेयर बाजार से दूर ही रहें, क्योंकि ये समय शेयर बाजार के खिलाड़ियों के लिए बड़ी दुविधा वाला है। ये समय ऐसा है कि आप कुछ और सोचें और बाजार में कुछ और ही हो, इसलिए किसी तरह का अंदाजा लगाकर ना चलें। आज निवेश के लिए सभी विकल्पों को जानें समझें, लेकिन ऐसा कोई निवेश ना करें जिसमें जोखिम हो।
19 अक्टूबर राशि कन्या हेल्थ।
दिल के रोग से ग्रस्त लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है। याद रखें कि आप संतुलित खाना लें ताकि आपका स्वास्थ्य बना रहे। दिमागी तनाव को न आने दें, इससे परेशानी बढ़ सकती है। कुल मिलाकर आप अच्छे स्वास्थ्य का आनंद लें।
19 अक्टूबर राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप किसी ऐसी गतिविधि में भाग ले सकते हैं जो आध्यात्म से वास्ता रखती है। इससे आपको खुशी व संतुष्टि मिलेगी। इससे आपका सही मार्गदर्शन हो सकेगा, इसलिए इसका पूरा लाभ उठाएं। अगर आपकी इच्छा हो तो आप किसी तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं।
19 अक्टूबर राशि तुला रोमांस।
आज आप अनावश्यक रूप से गलत, कड़वी बातें न करें। कुछ कहने से पहले सोच लें। आप समझते हैं कि आप अपने साथी के प्रति ज्यादा ईमानदार हैं। शांत रहकर व्यवहार करने से लंबे समय में आप खुद को बचा पाएंगे।
19 अक्टूबर राशि तुला करियर।
अपने काम के बारे में गंभीरता से सोचने का समय आ गया है। अगर आप बिना सोचे समझे अपने काम को बदलते हैं तो हो सकता है आपको इच्छित परिणाम न मिल सकें।
आज बहुत से व्यावसायिक मौके आपके रास्ते में आ रहे हैं, लेकिन कोई भी निर्णय लेने से पहले आपको भली प्रकार से सोच लेना चाहिए। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि आप इस मौके को हाथ से न जाने दें।
19 अक्टूबर राशि तुला फाइनेंस।
आज विदेश से आपको लाभ मिलने के संकेत हैं। यदि आपने विदेशों में निवेश किया है अथवा विदेश से किसी अच्छे समाचार की प्रतीक्षा है तो आपकी इच्छा पूरी होगी, खुशखबरी मिलेगी। सितारे आपके पक्ष में हैं, सकारात्मक विचार बनाए रखें।
19 अक्टूबर राशि तुला हेल्थ।
अगर आपको ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई परेशानी है तो आज आप पाएंगे कि आपकी ये परेशानी काफी हद तक ठीक हो रही है। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी, मगर अपने खान-पान और कसरत पर अवश्य ध्यान दें। इसका परिणाम आपके लिए लाभकारी होगा। अगर आपका वजन अचानक बढ़ रहा है तो आज वो दिन है जब आपको इस समस्या पर विचार करना होगा।
19 अक्टूबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
इस दिन का प्रयोग नए दोस्त बनाने के लिए करें। सामाजिक समारोह में भाग लें व नए दोस्त बनाएं। आप कुछ नए रिश्ते भी कायम कर पाएंगे। नए लोगों से मिलने पर आप अपना फोन नंबर अथवा ईमेल आईडी भी आपस में बदल सकते हैं। क्या पता कब अवसरों के नए द्वार खुल जाएं।
19 अक्टूबर राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आप अपनी रोमांस से भरी जिंदगी से बोरियत महसूस कर रहे हैं। आपको चाहिए कि अपने दिनचर्या में कुछ बदलाव अवश्य लाएं। शहर से बाहर घूमने जाएं या किसी सामाजिक गतिविधि में भाग लें। केवल अपने साथी के साथ अन्यथा अन्य जोड़ों के साथ जिंदगी के भरपूर मजे लें। आज का दिन रोमांस से भरपूर होगा। आपको उसका सकारात्मक नतीजा भी देखने को मिलेगा।
19 अक्टूबर राशि वृश्चिक करियर।
आज आप अपने कार्यालय में तनावपूर्ण माहौल पाएंगे। आप अपने आप को शांत रखें, वरना इसके कारण परेशानी आ सकती है। आज आपका सबसे महत्वपूर्ण काम यही है कि आप शांति से काम करें और अपने लंबे समय के लक्ष्यों पर ध्यान दें। अच्छा होगा कि छोटी-छोटी बातों पर ध्यान ना दें।
19 अक्टूबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
अगर आप व्यवसाय में हैं तो आपको कुछ ऐसे इनाम मिलने वाले हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। आपको अपने सहयोगियों से कोई कीमती तोहफा भी मिल सकता है। ये भी हो सकता है कि उनकी सहायता से आपको कोई बड़ी सफलता मिल जाए और आपका फायदा हो। अपने व्यवसाय के लिए आप इसे बड़ी धरोहर समझिए।
19 अक्टूबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज ज्यादा काम की वजह से थकावट पूरे दिन बनी रहेगी। आप अपने आप को ब्रेक दें, आपको इसकी जरूरत है। आपको पता है कि आप ढंग से काम नहीं कर पाएंगे, तो क्यों ना आप घर जाएं और आराम करें।
19 अक्टूबर राशि धनु ओवरव्यू।
आप अपनी जान पहचान के जरिए अपने व्यावसायिक और सामाजिक जीवन में सफलता पाएंगे। इस रिश्ते को बनाए रखें क्योंकि इससे आपके जीवन में बहुत से बदलाव आएंगे। आप उनको अपनी मदद के लिए धन्यवाद कहना न भूलें।
19 अक्टूबर राशि धनु रोमांस।
आज आपको प्रेम संबंध के मामले में निराशा या आघात लग सकता है, क्योंकि आज आपके रिश्ते में दरार पड़ने की संभावना है। आप इस हालात से परिचित हों या ना हों, पर ऐसी हालत आपके लिए तैयार हो रही है। आप इस खबर से ज्यादा बेचैन न हों, क्योंकि इस हालत से आप जल्दी ही उबर पाने में सक्षम होंगे और आपको अपना प्यार फिर मिल जाएगा।
19 अक्टूबर राशि धनु करियर।
यदि आप मीडिया या टीवी के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आज का दिन श्रेष्ठ है। आपको अपना अच्छे से अच्छा प्रदर्शन करना है जिससे सही सराहना और काम मिल सके।
19 अक्टूबर राशि धनु फाइनेंस।
आज कोई भुगतान करते वक्त सावधान रहें और ध्यान रखें कि आपके बैंक में इतने पैसे तो हैं ना कि इसका भुगतान हो जाए, क्योंकि आज चेक बाउंस होने के संकेत हैं। बजट तैयार करने में आज थोड़ा संभल कर चलें, सीमा में रहकर ही खर्च करें और उधार की तो कोई खरीदारी करें ही नहीं।
19 अक्टूबर राशि धनु हेल्थ।
आज आप ऊर्जा से भरपूर रहेंगे। आज आप अच्छा महसूस करेंगे, इसलिए कोई स्वास्थ्य विकार की खबर नहीं मिलेगी। आपकी शारीरिक और मानसिक ऊर्जा आपको शक्ति देगी। आज आप अपने स्वास्थ्य का आनंद लें। आज आप टहलने जाएं या कोई खेल खेलें। आपकी ऊर्जा का स्तर आज ऊंचा रहेगा।
19 अक्टूबर राशि मकर ओवरव्यू।
फिलहाल सत्ताधारी लोगों से ना ही उलझें तो अच्छा होगा, खासतौर से अगर आपको उनसे कोई काम निकलवाना हो तो। सरकार से संबंधित काम करवाने के लिए आपको थोड़े धैर्य से काम लेना होगा। अगर आपका बहुत जरूरी सरकारी काम अटका पड़ा है तो बिना किसी हिचक के उच्चाधिकारी से बात करें।
19 अक्टूबर राशि मकर रोमांस।
आज आप रोमांस के मामले में गलत जगह पर लड़खड़ा सकते हैं। शायद वह डायल किया गया गलत नंबर भी हो सकता है। मौज मस्ती के अलावा वहां कुछ गंभीरता नहीं होगी। फिर भी ऐसा नहीं है कि आप अंततः आनंद नहीं ले पाएंगे।
19 अक्टूबर राशि मकर करियर।
अगर आप फार्मेसी या किसी चिकित्सा संबंधी क्षेत्र से जुड़े हैं तो शायद आपको विदेश जाने का कोई अवसर मिल सकता है। आपको इस अवसर के बारे में सोचना चाहिए, खासतौर से तब जबकि आपने पहले कभी इस अवसर को ठुकरा दिया हो। ये अवसर काफी रोचक है और भविष्य में आपको लाभ देगा। अगर आज आप अपने आराम को एक तरफ रखकर सोचें तो आपके करियर में वृद्धि होगी।
19 अक्टूबर राशि मकर फाइनेंस।
अंतर्राष्ट्रीय लेन देन और अंतर्राष्ट्रीय बाजार से जुड़े व्यवसायियों के लिए आज लाभकारी दिन है। इस मौके का फायदा उठाएं और जहां तक संभव हो अपना व्यापार बढ़ाएं।
19 अक्टूबर राशि मकर हेल्थ।
आज आपको सुरक्षित खाना और बचाव के सुरक्षित तरीके इस्तेमाल करने पड़ सकते हैं, इसलिए आप अपने परिवार वालों को किसी बीमारी या संक्रमण से दूर रखें।
ध्यान रहे, आप ज्यादा तापमान और ज्यादा भीड़ वाली जगह ना जाएं। आप छोटी-छोटी बीमारी जैसे कफ और कोल्ड को थोड़ा सा दिमाग लगाकर दूर भी कर सकते हैं।
19 अक्टूबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप खुद को सही मायने में जानने की कोशिश करेंगे। आप अपनी मान्यताओं पर ध्यान देंगे। इसी राह पर चलते रहें क्योंकि इससे आपको बहुत खुशी मिलेगी। आप किसी पवित्र स्थान पर भी जा सकते हैं। कुछ दान अवश्य करें।
19 अक्टूबर राशि कुंभ रोमांस।
आज आप किसी सामाजिक या पारिवारिक समारोह में शामिल होंगे। यहाँ आपको एक खास व्यक्ति मिल सकता है। कोई परिवार का व्यक्ति इससे आपका परिचय कराएगा। ये स्थान किसी नए व्यक्ति से मिलने के लिए सुरक्षित और अनुकूल रहेगा क्योंकि वहां आपके परिवार वाले भी होंगे।
19 अक्टूबर राशि कुंभ करियर।
अगर आप किसी नई नौकरी की खबर सुनने को बेताब हैं तो वो खबर आपको आज मिल सकती है। अपनी सोच सकारात्मक रखें। बुरे समय का सामना करने के लिए हमें अच्छे विचारों की जरूरत होती है जो कि आपके पास हैं। इसके लिए आपको अपने सभी विकल्पों को ठीक से खंगाल लेना चाहिए।
19 अक्टूबर राशि कुंभ फाइनेंस।
आज आपको अपनी गलती से हुए आर्थिक नुकसान का आकलन करना चाहिए। जो रुपए आपने उस बेकार सामान को खरीद कर गंवाए हैं जिससे आपकी आय का एक हिस्सा बर्बाद हुआ है, अपने रोजमर्रा के खर्चे में सावधानी बरतें। इससे आपको बचत हो सकती है जो आपके भविष्य में घाटे की भरपाई कर सकती है।
19 अक्टूबर राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको शांत और स्वच्छ वातावरण में जाने की आवश्यकता है ताकि आप अपनी सेहत और कार्य करने की क्षमता को बढ़ा सकें।
19 अक्टूबर राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपका भाग्य ही आपको सफलता दिलाएगा। आज सब कुछ आपकी इच्छा के अनुसार ही होगा। आपको लगेगा कि ये सब आपकी मेहनत से न होकर आपके सौभाग्य की वजह से हो रहा है। इस समय का पूरा लाभ उठाएं।
19 अक्टूबर राशि मीन रोमांस।
आपको चाहिए कि आप अपने कार्यक्षेत्र की समस्याओं को वहीं पर छोड़कर आएं, अन्यथा आप व आपके साथी के मध्य वही समस्याएं घूमती रहेंगी और आप एक दूसरे पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे।
19 अक्टूबर राशि मीन करियर।
आज आपको मालूम होगा कि आपका कंपनी में ही अनापेक्षित स्थानांतरण कर दिया गया है। आपको अपने लंबे समय के लक्ष्यों के लिए चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आप अब भी लक्ष्यों की ओर सही राह पर बढ़ रहे हैं। थोड़ा सा समय नवीन काम को अपनाने में लग सकता है।
19 अक्टूबर राशि मीन फाइनेंस।
सफलता की लंबी व कठिन सीढ़ी चढ़ना बहुत दर्दनाक व धीमा होता है। आपको लगेगा कि आपकी आमदनी बहुत ही कम रह गई है। आप आमदनी तो बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन जो हासिल हो रहा है वो इतना कम है कि आप हतोत्साहित हैं। आपके लिए अच्छा रहेगा कि छोटा-छोटा निवेश करें, अपने बजट को संतुलित रखें व एक योजना बनाकर चलें, फिर धीरे-धीरे आमदनी बढ़ेगी। छोटे-मोटे खर्चे तो आते ही रहेंगे, उससे आपकी आर्थिक स्थिति पर कोई आंच नहीं आएगी।
19 अक्टूबर राशि मीन हेल्थ।
आज आपको सेहत से संबंधित कोई परेशानी आ सकती है। संभावना है कि दर्द को लेकर आप परेशानी में आ सकते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपने मन को विचलित न होने दें और सकारात्मक विचारों में ध्यान लगाएं। घबराएं नहीं, इस समय आप गहरी परेशानियों से दूर हैं।